Hello everyone, welcome to SPC centre, this is Prashant Kumar. Friends, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ सत्तरवीं bpsc Prelims के लिए करंट अफेयर सेक्शन से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण MCQ को डिस्कस करूंगा। ये जो MCQ होंगे वे वर्ष 2024 में साइंस एंड टेक्नोलॉजी सेक्शन से संबंधित जितने महत्वपूर्ण डेवलपमेंट्स हुए हैं उन सभी से संबंधित होंगे। साइंस एंड टेक्नोलॉजी के साथ साथ इन्वायरमेंट और डिफेंस टेक्नोलॉजी से संबंधित सारे डेवलपमेंट्स को इस वीडियो में कवर किया जाएगा। उससे संबंधित जितने MCQ होंगे वर्ष 2024 से संबंधित उन सभी को यहाँ पर डिस्कस किया जाएगा। तो काफ़ी महत्वपूर्ण है सत्तरवीं bpsc के लिए। सिक्सटी नाइन bpsc के समय से ही bpsc के द्वारा साइंस एंड टेक्नोलॉजी से संबंधित MCQ भी Current Affairs के संदर्भ में पूछा जा रहा है, तो काफ़ी महत्वपूर्ण है। आइए डिस्कशन शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, अल नजाह 2024 से संबंधित निम्न कथनों पर विचार करें। अल नजाह एक युद्धाभ्यास है, उसके बारे में निम्न में से कौन सा कथन सही है इसे बताना है। पहला, यह भारत और सऊदी अरब के बीच एक संयुक्त अभ्यास है। तो पहला स्टेटमेंट देखेंगे तो गलत है, क्योंकि अल नजाह जो है वह भारत और ओमान से संबंधित है, ना कि भारत और सऊदी अरब। तो पहला गलत हो गया। दूसरा, इसका पांचवा संस्करण 13 से 26 सितंबर 2024 के मध्य आयोजित हुआ। तो कौन सा कथन सही है? केवल दूसरा कथन सही है, आंसर हो जाएगा बी। अल नजाह युद्धाभ्यास 2024, इसका डिस्कशन देख लेते हैं। ओमान संयुक्त सैन्य अभ्यास का पांचवा संस्करण हाल ही में आयोजित किया गया है ओमान के सलालाह में रबकुट प्रशिक्षण क्षेत्र में। कब से कब तक? 13 से 26 सितंबर 2024 तक। तो इसका आंसर हो जाएगा केवल दो सही है, पहला गलत है। अगला है, ईस्टर्न ब्रिज 7 से संबंधित निम्न कथनों पर विचार करें, यानी कि ईस्टर्न ब्रिज युद्धाभ्यास से संबंधित निम्न कथनों पर विचार करें, कौन सा कथन सही है। पहला, ईस्टर्न ब्रिज जो है भारत व ऑस्ट्रेलिया के बीच एक द्विपक्षीय वायु सैन्य अभ्यास है। ईस्टर्न ब्रिज जो है वह गलत है। ईस्टर्न ब्रिज युद्धाभ्यास भी भारत और ओमान के बीच संचालित की जाती है। ठीक है। दूसरा, यह सितंबर 2024 में ग्वालियर मध्य प्रदेश में आयोजित किया गया, गलत है। इसका ईस्टर्न ब्रिज का ईस्टर्न ब्रिज जो युद्धाभ्यास है इसका भी आयोजन हाल ही में ओमान में किया गया। तो दोनों स्टेटमेंट यहाँ पर गलत है, तो इसका आंसर हो जाएगा इनमें से कोई सत्य नहीं है। एक्सप्लेनेशन है, भारत और ओमान के बीच द्विपक्षीय यह वायु सैन्य अभ्यास है। ठीक है, ईस्टर्न ब्रिज वायु सैन्य अभ्यास है। इस, इसका आयोजन जो है वह मसीरा एयरबेस ओमान पर किया गया 11 से 22 सितंबर 2024 के मध्य। तो इसका कोई ऑप्शन सही नहीं था, आंसर हो जाएगा डी।
युद्धाभ्यास 2024 से संबंधित निम्न कथनों पर विचार करें। युद्धाभ्यास 2024, युद्धाभ्यास 2024 पहला स्टेटमेंट, भारत और जापान संयुक्त सैन्य प्रशिक्षण अभ्यास गलत है। युद्धाभ्यास जो है भारत और यूएसए के बीच आयोजित की जाने वाली युद्धाभ्यास है, तो पहला तो गलत हो गया। दूसरा, इसके बीसवें संस्करण का आयोजन 9 से 22 सितंबर 2024 के मध्य राजस्थान के महाजन फील्ड फायरिंग रेंज के विदेशी प्रशिक्षण केंद्र में आयोजित हुआ, यह सही है। तो इसका आंसर हो जाएगा केवल दो सही है, यानी कि ऑप्शन नंबर बी। युद्धाभ्यास युद्ध अभ्यास 2024 भारत और अमेरिका के बीच आयोजित की जाती है। हाल ही में इसका बीसवां संस्करण आयोजित किया गया राजस्थान के महाजन फील्ड फायरिंग रेंज में, तो इसका आंसर हो जाएगा बी। अगला है अभ्यास काकाडू 2024 से संबंधित निम्न कथनों पर विचार करें। अभ्यास काकाडू पर विचार करना है। पहला, यह रॉयल ऑस्ट्रेलियाई नौसेना के द्वारा आयोजित एक बहुराष्ट्रीय समुद्री अभ्यास है, सही है। अभ्यास काकाडू जो है वह ऑस्ट्रेलियाई नौसेना के द्वारा आयोजित की जाने वाली एक बहुराष्ट्रीय युद्धाभ्यास है। इसके सोलहवें संस्करण का आयोजन 9 से 20 सितंबर 2024 के मध्य डार्विन ऑस्ट्रेलिया में किया गया, यह भी सत्य है। तो कौन से कथन सही है? दोनों कथन सही है, इसका आंसर हो जाएगा सी। अगला सवाल है, सितंबर 2024 में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने वीनस ऑर्बिटर मिशन VOM के विकास को मंजूरी प्रदान की मंजूरी प्रदान की है। बहुत महत्वपूर्ण सवाल है। वीनस ऑर्बिटर मिशन शुक्रयान के लिए मंजूरी प्रदान की गई है। इस मिशन के संबंध में निम्न कथन पर विचार करें, कौन सा कथन सही है, सही कथन को बताना है। इस मिशन के लिए स्वीकृत राशि 1236 करोड़ रुपया है, यह बिल्कुल सत्य है। दूसरा, इस मिशन के वर्ष 2027 तक पूरे होने की संभावना है, ठीक है, गलत है यह स्टेटमेंट। वर्ष 2028 तक शुक्रयान के पूरा होने की संभावना है। तो कौन सा कथन सही है? केवल एक सही है, ठीक है। हाल ही में वीनस ऑर्बिटर मिशन केंद्रीय मंत्रिमंडल के द्वारा मंजूरी प्रदान की गई 18 सितंबर 2024 ईस्वी को। इसका उद्देश्य क्या है? तो शुक्र की सतह और उपसतह, वायुमंडलीय प्रक्रियाओं और शुक्र के वायुमंडल पर सूर्य के प्रभाव को बेहतर ढंग से समझना। यह मिशन कब तक पूरी हो, पूरा होगा? मार्च 2028 तक। स्वीकृत राशि है 1236 करोड़ रुपये, ठीक है। इसमें से अंतरिक्ष यान पर केवल 824 करोड़ रुपया खर्च किया जाएगा, ठीक है। तो इसका आंसर केवल ऑप्शन नंबर वन करेक्ट है। अब आइए अगला सवाल है, चंद्रयान चार के संदर्भ में चंद्रयान चार के संदर्भ में कौन से कथन सही हैं? निम्न कथनों पर विचार करना है और कौन से कथन सही है, सही कथन को बताना है।
18 सितंबर 2024 को केंद्रीय मंत्रिमंडल ने चंद्रयान चार मिशन को मंजूरी दिया, बिल्कुल सही है। जब 18 सितंबर 2024 ईस्वी को केंद्रीय मंत्रिमंडल की बैठक हो रही थी तो शुक्रयान हो या चंद्रयान चार हो, इन सभी की मंजूरी उसी दिन प्रदान की गई थी। तो पहला स्टेटमेंट सही है। दूसरा, इस मिशन का लक्ष्य भारतीय अंतरिक्ष यात्रियों को वर्ष 2040 तक चंद्रमा पर उतारना और सुरक्षित रूप से पृथ्वी पर वापस लाने के लिए आधारभूत प्रौद्योगिकियों को विकसित करना है, यह भी सत्य है। इस मिशन का उद्देश्य चंद्रमा से नमूने लाकर पृथ्वी पर उनका विश्लेषण करना है, यह भी सत्य है। इस मिशन के लिए आवश्यक कुल राशि 2830 करोड़ रुपए है, यह गलत है, क्योंकि चंद्रयान चार के लिए भारत सरकार के द्वारा 2104 करोड़ रुपए की मंजूरी प्रदान की गई है और शुक्रयान के लिए हमने क्या बताया, 1236 करोड़ रुपए। याद रखेंगे आप लोग, चंद्रयान चार के लिए 2104 करोड़ रुपया और शुक्रयान के लिए 1236 करोड़ रुपये। तो एक दो तीन सत्य है, चौथा नंबर गलत है। अब ऑप्शन देखते हैं क्या कह रहा है। ऑप्शन है निम्न में से कौन सा कथन सही है, तो अभी हमने बताया एक दो और तीन सही है, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। एक्सप्लेनेशन थोड़ा देख लेते हैं। एक्सप्लेनेशन 18 सितंबर दो हज़ार अठारह सितंबर 2024 को केंद्रीय मंत्रिमंडल के द्वारा मंजूरी प्रदान की गई। इसका उद्देश्य है चंद्र पर सफलतापूर्वक उतरने के बाद पृथ्वी पर वापस आने में प्रयोग होने वाली टेक्नोलॉजी को विकसित करना, चंद्रमा से नमूने लाकर पृथ्वी पर उसका विश्लेषण करना और अंतरिक्ष यात्रियों को 2040 तक चंद्रमा पर उतारना और सुरक्षित रूप से पृथ्वी पर वापस लाने के लिए जो बेसिक टेक्नोलॉजी होते हैं उसको डेवलप करना। आवंटित राशि इक्कीस सौ चार करोड़ रुपये। अगला सवाल है, सितंबर 2024 में वर्टिकल लॉन्च शॉर्ट रेंज सतह से हवा में मार करने वाली missile VL vertical launch S R S A M का सफल उड़ान परीक्षण कहां से किया गया? तो सितंबर 2024 में वर्टिकल लॉन्च शॉर्ट रेंज सतह से हवा में मार करने वाली मिसाइल का परीक्षण चांदीपुर से किया गया। चांदीपुर कहां पर है? उड़ीसा का चांदीपुर, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए, डीआरडीओ और भारतीय नौसेना के द्वारा इसका परीक्षण किया गया। अगला सवाल है, Polaris Dawn mission, Polaris Dawn mission से संबंधित निम्न कथनों पर विचार करें। पोलारिस डॉन मिशन से संबंधित कौन सा कथन सही है? सही कथन को बताना है। 10 सितंबर 2024 को एलन मस्क की कंपनी स्पेसएक्स ने फाल्कन 9 रॉकेट की मदद से इस मिशन को अंतरिक्ष में भेजा। पहला स्टेटमेंट सत्य है। दूसरा, इस मिशन के तहत चार व्यक्तियों को अंतरिक्ष में भेजा गया है, बिल्कुल सही है। और इसमें जो प्रमुख यात्री हैं वे इसाक मैन, अमेरिकी बिजनेसमैन, वो भी शामिल हैं। तो टोटल चार यात्री हैं, तो दोनों सत्य है। सवाल है कौन सही है, तो इसका आंसर हो जाएगा सी, एक और दो दोनों सही हैं, ठीक है। इसका एक्सप्लेनेशन है, चारों यात्रियों का नाम क्या है, तो इसाक मैन, किट पोटीड, सारा गिलिस, अन्ना मेनन, ये चार यात्री इसमें शामिल हैं। पोलारिस डॉन मिशन भारत विश्व का पहला प्राइवेट स्पेस वॉक है, ठीक है। अगला, निम्न कथन पर विचार करें, सही कथन को बताना है। 6 सितंबर 2024 को उड़ीसा के चांदीपुर में एकीकृत परीक्षण रेंज से अग्नि चार बैलिस्टिक मिसाइल का सफल प्रक्षेपण किया गया। पहला स्टेटमेंट सत्य है। दूसरा, यह हवा से हवा में मार करने वाली मिसाइल है, यह गलत है। यह surface to surface, surface to surface, air surface to surface या सतह से सतह पर मार करने वाली मिसाइल है अग्नि मिसाइल। ठीक है, तो पहला सही है, दूसरा गलत है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए। आइए एक्सप्लेनेशन देखते हैं। कहां से इसका परीक्षण किया गया? उड़ीसा के चांदीपुर से भारतीय सेना की सामरिक बल कमान के द्वारा। अग्नि चार मिसाइल के बारे में अगर देखें तो डीआरडीओ के द्वारा इसका डिजाइन किया गया है। यह सरफेस टू सरफेस, सतह से सतह पर मार करने वाली मिसाइल है और अग्नि चार की मारक क्षमता चार हजार किलोमीटर है। ठीक है, अगला सवाल है, अभ्यास वरुण से संबंधित निम्न कथनों पर विचार करें। अभ्यास वरुण, बताइए किन दो देशों के बीच किया जाने वाला युद्धाभ्यास है? अभ्यास वरुण तो भारत और फ्रांस के बीच किया जाने वाला एक द्विपक्षीय नौसैनिक अभ्यास है। पहला सही है। इसका बाईसवां संस्करण सितंबर 2024 के मध्य अंडमान सागर में किया गया, गलत है। अभ्यास वरुण का जो हाल ही में आयोजन किया गया वह भूमध्य सागर में, भूमध्य सागर, ठीक है, ना कि अंडमान सागर। तो पहला सही है, दूसरा गलत है, आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, अगला सवाल है, समुद्र प्रताप से संबंधित निम्न कथनों पर विचार करें। समुद्र प्रताप पहला है, कौन सा कथन सही है? सही कथन को बताना है। यह भारतीय तटरक्षक बल का पहला स्वदेशी रूप से विकसित प्रदूषण नियंत्रक पोत है। बहुत महत्वपूर्ण सवाल है। समुद्र प्रताप क्या है? तो भारतीय तटरक्षक बल का पहला स्वदेशी रूप से विकसित प्रदूषण नियंत्रक पोत है। पहला सही है। दूसरा, उनतीस अगस्त 2024 को इसका जलावतरण किया गया, यह भी सत्य है। तो दोनों स्टेटमेंट इसके सत्य हैं। इसका निर्माण जो है इस समुद्र प्रताप जहाज, इसका निर्माण गोवा शिपयार्ड लिमिटेड के द्वारा किया गया है और तटरक्षक बल का पहला स्वदेशी रूप से विकसित प्रदूषण नियंत्रक पोत है। तो काफी महत्वपूर्ण है, दोनों स्टेटमेंट इसके सत्य हैं। मित्र शक्ति 2024 से संबंधित निम्न कथनों पर विचार करें। मित्र शक्ति युद्धाभ्यास भारत और श्रीलंका के बीच, ठीक है, तो पहला गलत हो गया क्योंकि मित्र शक्ति युद्धाभ्यास भारत और श्रीलंका के बीच प्रतिवर्ष आयोजित की जाती है, पहला गलत। दूसरा, इसका आयोजन हाल ही में पुणे में किया गया, यह भी गलत है। यह भारत और श्रीलंका के बीच आयोजित की जाती है और हाल ही में इसका आयोजन कहाँ पर किया गया है? श्रीलंका में, ठीक है। तो पहला और दूसरा दोनों स्टेटमेंट गलत है। तो सवाल है कौन सही है? तो न तो एक सही है न तो दो सही है, यानी कि इसका आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। ठीक है, देखिए श्रीलंका के मदुरे ओया स्थित आर्मी ट्रेनिंग स्कूल में इसका आयोजन किया गया मित्र शक्ति युद्धाभ्यास का।
अगस्त 2000 अगस्त 2024 में किसके द्वारा देश का पहला reusable hybrid rocket mission Rumi one सफलतापूर्वक लॉन्च किया गया है? बहुत महत्वपूर्ण सवाल है। रूमी वन देश का पहला रीयूजेबल हाइब्रिड रॉकेट मिशन है, किसके द्वारा लॉन्च किया गया? तो स्पेस जोन इंडिया के द्वारा। इसका ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। कहाँ से इसको प्रक्षेपित किया गया, लॉन्च किया गया? तो चेन्नई के थ्री थिरुविंदथई से मोबाइल लॉन्चर से इसे लॉन्च किया गया है। ठीक है, तमिलनाडु स्थित स्टार्टअप स्पेस जोन इंडिया और मार्टिन समूह के द्वारा इसे तैयार किया गया है। निम्न कथनों पर विचार करें, कौन सा कथन सही है, सही कथन को बताना है। ठीक है, पहला सवाल है 16 अगस्त 2024 को इसरो के द्वारा नवीनतम पृथ्वी अवलोकन उपग्रह E O S zero eight launch किया गया है। बिल्कुल सही है। ठीक है, E O S zero eight कब लॉन्च किया गया? 16 अगस्त 2024 को इसरो के द्वारा। दूसरा, इसे S S L V D three के द्वारा लॉन्च किया गया है, यानी कि E O S zero eight हमने पी डी के शॉर्ट नोट्स में इसे डिस्कस किया है। E O S zero eight को किसके द्वारा लॉन्च किया गया? S S L V D three के द्वारा लॉन्च किया गया। ठीक है, दोनों स्टेटमेंट इसके सत्य हैं, आंसर हो जाएगा इसका सी। अब सवाल है कि E O S zero eight को क्यों लॉन्च किया गया, इसका क्या उद्देश्य है? तो इसका उद्देश्य देखेंगे तो माइक्रो सैटेलाइट का डिजाइन और विकास करना इसका मुख्य उद्देश्य है। S S L V D three के द्वारा इसरो के द्वारा लॉन्च किया गया है 16 अगस्त 2024 ईस्वी को। ठीक है, इसमें तीन पेलोड हैं E O S zero eight में। ठीक है, इलेक्ट्रो ऑप्टिकल इंफ्रारेड पेलोड है, G N S S R payload है। ठीक है, इसका पूरा नाम है global navigation satellite system reflectometry. और तीसरा पेलोड है S I C E V dosimeter. ठीक है, तो तीन पेलोड हैं, आप लोग इतना याद रखें, तीनों का नाम जरूरी नहीं है। ठीक है, S S L V D three के द्वारा E O S zero eight satellite को लॉन्च किया गया। अगला है तरंग शक्ति युद्धाभ्यास 2024, बहुत महत्वपूर्ण है तरंग शक्ति युद्धाभ्यास 2024। यह भारत का पहला बहुराष्ट्रीय हवाई अभ्यास है, बिल्कुल सही है, भारत का पहला बहुराष्ट्रीय हवाई अभ्यास यानी कि एयर। ठीक है, तो तरंग शक्ति युद्धाभ्यास जो है भारत का पहला बहुराष्ट्रीय हवाई अभ्यास है, तो पहला स्टेटमेंट सत्य है। दूसरा, यह चार चरणों में अगस्त 2024 ईस्वी से लेकर सितंबर 2024 ईस्वी के मध्य आयोजित किया गया, यह गलत है। यह चार चरणों में नहीं, तरंग शक्ति का युद्धाभ्यास का जो आयोजन है वह दो चरणों में किया गया है। ठीक है, तो इसका सवाल है कि कौन सा सही है, तो केवल एक सही है, इसका आंसर हो जाएगा ए। कहां पर इसका आयोजन किया गया? पहला चरण, एक चरण इसका तमिलनाडु में और दूसरा चरण इसका जोधपुर में, दोनों याद रखिएगा, दो चरणों में इसका आयोजन किया गया है।
अगला सवाल है, अगस्त 2024 में एम पॉक्स यानी कि मंकी पॉक्स को अंतर्राष्ट्रीय चिंता का सार्वजनिक स्वास्थ्य आपातकाल घोषित किया गया है। इस संबंध में निम्न कथनों पर विचार करें। पहला, डब्ल्यू एच ओ के द्वारा मंकी पॉक्स को 14 अगस्त 2024 को अंतर्राष्ट्रीय चिंता का सार्वजनिक स्वास्थ्य आपातकाल घोषित किया गया। बिल्कुल सही है, डब्ल्यू एच ओ ने 14 अगस्त को यह घोषित किया कि एम पॉक्स जो है वह अंतर्राष्ट्रीय चिंता का विषय है और इस पर आपातकाल लगाया जाना चाहिए और आपातकाल लगाने की घोषणा की। दूसरा, अंतर्राष्ट्रीय चिंता का सार्वजनिक आपातकाल, यहाँ पे पूरा नाम इसका दिया हुआ है, ठीक है, कांगो लोकतांत्रिक गणराज्य और पड़ोसी अफ्रीकी देशों में एमपॉक्स के उल्लेखनीय वृद्धि के कारण घोषित किया गया, यह भी सत्य है, ठीक है। जो जब कांगो में काफी अधिक संख्या में मंकी पॉक्स के मरीज मिलने लगे, उसका विस्तार होने लगा, तो डब्ल्यू एच ओ के द्वारा आपातकाल घोषित कर दिया गया। और आपातकाल घोषित करने का मुख्य कारण था कांगो में एमपॉक्स का जो लगातार विस्तार हो रहा था वह था, ठीक है। तो दोनों स्टेटमेंट इसके सत्य हैं, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, एक और दो दोनों सत्य हैं, ठीक है। अब थोड़ा सा मंकी पॉक्स के बारे में यहाँ पर जानकारी ले लें, ठीक है। तो मंकी पॉक्स अगर आप देखेंगे, एम पॉक्स तो एक विषाणु जनित बीमारी है, ठीक है, या मंकी पॉक्स नामक वायरस के कारण होता है, ठीक है। तो यह इसको, इसको लेकर हाल ही में डब्ल्यू एच ओ के द्वारा आपातकाल घोषित किया गया है। कांगो लोकतांत्रिक गणराज्य और पड़ोसी अफ्रीकी देशों में इससे संबंधित मामलों में काफी अधिक वृद्धि हो रही थी। 13 अगस्त 2024 को डीआरडीओ ने लंबी दूरी के ग्लाइड बम गौरव का पहला सफल उड़ान परीक्षण किया है। बहुत महत्वपूर्ण सवाल है, आपसे डायरेक्ट यही एक सवाल के रूप में पूछा जा सकता है कि हाल ही में डीआरडीओ के द्वारा लंबी दूरी के ग्लाइड बम का सफल उड़ान परीक्षण किया गया, जिसका क्या नाम है? गौरव, ठीक है। तो इसके बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें, कौन सा कथन सही है, सही कथन को बताना है। पहला, डीआरडीओ ने भारतीय वायुसेना के M U sorry S U thirty M K one platform से गौरव का सफल उड़ान परीक्षण किया है। यानी कि लंबी दूरी के ग्लाइड बम गौरव का सफल उड़ान तो डीआरडीओ ने किया, लेकिन किसके जरिए किया? तो S U thirty M K one के जरिए। आप लोग याद रखेंगे S U thirty M K one mark one, ठीक है। दूसरा, इसका परीक्षण उड़ीसा के तट पर किया गया है, यह भी सत्य है, ठीक है। तो दोनों स्टेटमेंट सत्य हैं, इसका आंसर हो जाएगा सी। एक्सप्लेनेशन अगर देखें तो आपसे सवाल पूछा जा सकता है, हाल ही में चर्चा में रहा गौरव क्या है, या फिर लंबी दूरी का ग्लाइड, ग्लाइड बम क्या है जिसका नामकरण किया गया है गौरव, ठीक है। तो गौरव लंबी दूरी का ग्लाइड बम है। 13 अगस्त 2024 को इसका सफल उड़ान किया गया डीआरडीओ के द्वारा। भारतीय वायुसेना के S U thirty M K one platform से उड़ीसा के तट पर इसका सफलतापूर्वक इसे लॉन्च किया गया। एक हज़ार केजी का ग्लाइड बम है। इसे कहाँ से प्रक्षेपित किया जा सकता है? तो सिर्फ और सिर्फ एयर से प्रक्षेपित किया जाएगा और लंबे दूरी पर जो स्थित लक्ष्य होंगे उसको भेदने में सक्षम होगा। अगला, अगस्त 2024 में किसके द्वारा हैजा से बचाव के लिए एक नई ओरल वैक्सीन विकसित की गई है? तो हैजा से बचाव के लिए नई ओरल वैक्सीन जो है वह भारत बायोटेक के द्वारा विकसित की गई है और वैक्सीन का नाम है हिलचोल। ठीक है, वैक्सीन का नाम क्या है? हिलचोल। तो हाल ही में भारत बायोटेक के द्वारा हैजे से बचाव के लिए एक नई ओरल वैक्सीन विकसित की गई है जिसका नाम दिया गया है हिलचोल। अगस्त 2024 में स्वदेशी man portable anti tank guided missile का सफल परीक्षण कहां पर किया गया? बहुत महत्वपूर्ण सवाल है। स्वदेशी man portable anti tank guided missile, हमने इसे भी प्रतियोगिता दर्पण शॉर्ट नोट्स में आपके साथ डिस्कस किया है। इसका परीक्षण राजस्थान के पोखरण में किया गया। किसके द्वारा? डीआरडीओ के द्वारा, defence research D R development organisation. ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगस्त 2024 में भारतीय वायुसेना ने भारत डायनेमिक्स लिमिटेड को कितने अस्त्र मार्क वन मिसाइलों के उत्पादन के लिए मंजूरी प्रदान की है? तो इसका आंसर हो जाएगा 200। ठीक है, जुलाई 2024 में किसके द्वारा निर्मित भारतीय नौसैन्य जहाज त्रिपुट लॉन्च किया गया है? त्रिपुट हाल ही में भारतीय नौसै एक नौसैन्य जहाज है त्रिपुट, तो किसके द्वारा इसे लॉन्च किया गया है? गोवा शिपयार्ड लिमिटेड के द्वारा। ठीक है, शक्तिशाली तीर के नाम पर इस जहाज का नाम त्रिपुट रखा गया है। यह गोवा शिपयार्ड लिमिटेड के निर्माणाधीन दो उन्नत जहाजों में से एक पहला जहाज है। ठीक है, इसका निर्माण पहली बार किसी भारतीय शिपयार्ड के द्वारा स्वदेशी रूप से किया गया है। ठीक है, तो आप लोग याद रखेंगे स्वदेशी है भारतीय नौसैन्य जहाज है त्रिपुट, गोवा शिपयार्ड लिमिटेड के द्वारा इसे लॉन्च किया गया। ठीक है, तो त्रिपुट क्या है यह भी पूछा जा सकता है आपसे। नोमेडिक एलिफेंटा एक युद्धाभ्यास है। ठीक है, तो सवाल है कि नोमेडिक एलिफेंटा कौन सा कथन सही है बताना। भारत और सेशल्स के बीच आयोजित किया जाने वाला एक संयुक्त सैन्य अभ्यास है। तो नोमेडिक एलिफेंटा भारत और सेशल्स के बीच नहीं बल्कि भारत और मंगोलिया के बीच आयोजित किया। पहला सवाल जो है यहाँ पे गलत है ऑप्शन। दूसरा, हाल ही में नोमेडिक एलिफेंटा युद्धाभ्यास का आयोजन उमरोई मेघालय में किया गया है, यह बिल्कुल सही है। तो पहला गलत है, दूसरा सही है, ऑप्शन हो जाएगा आंसर बी। अभ्यास मैत्री, ठीक है, अभ्यास मैत्री से संबंधित निम्न कथनों पर विचार करें। भारत और मलेशिया के बीच एक युद्ध संयुक्त सैन्य अभ्यास है, गलत। अभ्यास मैत्री भारत और थाईलैंड के बीच।
तो पहला तो गलत हो गया। दूसरा, इसका आयोजन तेरहवें संस्करण का आयोजन उमरोई मेघालय में किया गया। नहीं, उमरोई मेघालय में नोमेडिक एलिफेंटा का किया गया, ठीक है। इसका आयोजन अभ्यास मैत्री भारत और थाईलैंड के बीच आयोजित किए जाने वाले एक संयुक्त सैन्य अभ्यास है, जिसका आयोजन हाल ही में थाईलैंड के टाक प्रांत के फोर्ट वाचिरा प्रकन में किया गया। तो दोनों स्टेटमेंट गलत है, क्योंकि इसका आयोजन उमरोई मेघालय में नहीं बल्कि थाईलैंड में हुआ, ठीक है। तो दोनों गलत हैं, तो कौन सा कथन सही है? तो इनमें से कोई नहीं, आंसर डी। निम्न कथनों पर विचार करें। जुलाई 2024 में R twenty one malaria vaccine Cote d'Ivoire गणराज्य देश में लॉन्च किया गया। बिल्कुल सही है, मलेरिया का वैक्सीन है या, ठीक है। यह vaccine Serum Institute of India और ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के द्वारा विकसित किया गया है, यह भी सही है। तो दोनों स्टेटमेंट सही है, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। जुलाई 2024 में डीआरडीओ के द्वारा स्वीकृति प्रदान की गई सात नई परियोजनाओं के संदर्भ में निम्न कथनों पर विचार करें। ये सात नई परियोजनाएँ डीआरडीओ के द्वारा सशस्त्र बलों और एरोस्पेस एवं रक्षा क्षेत्र की विभिन्न जरूरतों के लिए प्रौद्योगिकी विकास निधि योजना के तहत स्वीकृत की गई हैं। पहला स्टेटमेंट सही है। दूसरा, इसका उद्देश्य रक्षा और एरोस्पेस क्षेत्रों में उद्योगों, विशेष रूप से एमएसएमई और स्टार्टअप को बढ़ावा देना है, यह भी सत्य है। तो हाल ही में डीआरडीओ के द्वारा सात नई परियोजनाओं को मंजूरी प्रदान की गई है, जिसके बारे में ये दोनों स्टेटमेंट सत्य है। आंसर हो जाएगा सी। अगर इसका हम लोग डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन देखें कि कौन-कौन से सात नई परियोजना को मंजूरी प्रदान की गई है, तो उन सात नई परियोजनाओं को आप लोग स्क्रीन पे इस समय देख पा रहे हैं, ठीक है। मैं पढ़ दे रहा हूँ। पहला है स्वदेशी परिदृश्य और सेंसर सिमुलेशन टील कूट, अंडरवाटर प्रक्षेपित मानव रहित हवाई वाहन, डिटेक्शन और न्यूट्रलाइजेशन के लिए लंबी दूरी का रिमोट चालित वाहन, विमान के लिए आइस डिटेक्शन सेंसर का विकास, एक्टिव एंटीना एरे सिमुलेटर के साथ रडार सिग्नल प्रोसेसर का विकास, भारतीय क्षेत्रीय नेविगेशन सैटेलाइट प्रणाली आधारित समय अधिग्रहण और प्रसार प्रणाली का विकास, और अंतिम है बहुकार्यात्मक वियरेबल अनुप्रयोगों के लिए ग्राफीन आधारित स्मार्ट और ई टेक्सटाइल का विकास। ये सात परियोजना है जिसे हाल ही में डीआरडीओ के द्वारा मंजूरी प्रदान की गई है। जुलाई 2024 को आदित्य एल वन ने लैग्रेंजियन बिंदु वन के चारों ओर हेलो ऑर्बिट में पहली परिक्रमा पूरी की। गलत, सॉरी, पहला स्टेटमेंट सत्य है, ठीक है, यह सत्य है। 2 जुलाई 2024 को आदित्य एल वन के द्वारा जो एल वन बिंदु है, लैंग्रेज, लैग्रेंजियन बिंदु वन है, एल बिंदु है एल वन, उसके चारों ओर हेलो ऑर्बिट में अपनी पहली परिक्रमा उसने पूर्ण की है, पूर, पूरा किया, ठीक है। आदित्य एल वन कब लॉन्च किया गया था? आदित्य एल वन को, या आदित्य एल वन से संबंधित है, कब लॉन्च किया गया था? सितंबर दो हज़ार तेईस में P S L V C सत्तावन के जरिए। ठीक है, तो पहला स्टेटमेंट सत्य है। दूसरा, इसे यह परिक्रमा पूरा करने में 178 दिन का समय लगा, यह भी सत्य है। सूर्य का अध्ययन करने वाला पहला भारतीय अंतरिक्ष यान है आदित्य एल वन, यह भी सत्य है। ठीक है, तो तीनों स्टेटमेंट सत्य है, तो कौन सा आंसर हो जाएगा इसका? ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, आदित्य एल वन से संबंधित शॉर्ट विवरण अगर देखा जाए तो 2 जुलाई को इसने हाल ही में 178 दिन में पहली परिक्रमा पूरी की है। 2 सितंबर 2023 को लॉन्च किया गया। P S L V C सत्तावन के जरिए इसरो के माध्यम से इसे लॉन्च किया गया था। ठीक है, सूर्य का अध्ययन करने वाला भारत का पहला अंतरिक्ष मिशन है। एल वन के चारों ओर एक प्रभामंडल में स्थापित किया गया है इसे, जो पृथ्वी से लगभग 1.5 मिलियन किलोमीटर दूर है। ठीक है, जुलाई 2024 में किस राज्य में चांदीपुरा वायरस के कारण कई बच्चों की मृत्यु की खबरें सामने आई है? तो जुलाई 2024 में चांदीपुरा वायरस के कारण हाल ही में तमिलनाडु में काफ़ी संख्या में बच्चों की मृत्यु का मामला सामने आया है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, चांदीपुरा वायरस रैब्डोविरिडे फैमिली से संबंधित है। यह सैंडफ्लाई की विभिन्न प्रजातियों के द्वारा फैलता है और मुख्य रूप से 15 साल से कम उम्र के बच्चों को काफ़ी अधिक प्रभावित करता है। अगर हम लोग देखें चांदीपुरा वायरस के बारे में तो शरीर के तंत्रिका तंत्र को यह नुकसान पहुंचाता है। ठीक है, तो चांदीपुरा वायरस शरीर के किस भाग को इफेक्ट करता है, प्रभावित करता है? तो केंद्रीय तंत्रिका तंत्र को। अगला सवाल है, जुलाई 2024 में भारत का पहला जुलाई 2024 में भारत का पहला प्रोटोटाइप स्वदेशी लाइट टैंक जोरावर का अनावरण किया गया है। ठीक है, तो जोरावर क्या है? स्वदेशी लाइट टैंक है। इस टैंक के संबंध में कौन सा कथन सही नहीं है? पहला, यह टैंक डीआरडीओ और लार्सन एंड टुब्रो के द्वारा संयुक्त रूप से विकसित किया गया है। पहला स्टेटमेंट बिल्कुल सत्य है। जोरावर का विकास डीआरडीओ और लार्सन एंड टुब्रो के द्वारा एल एंड टी कंपनी के द्वारा किया गया मिलकर। ठीक है, इसका वजन 25 टन है, यह भी सत्य है। इस टैंक का नाम 19वीं सदी के डोगरा जनरल जोरावर सिंह के नाम पर रखा गया है, यह भी सत्य है। और इस टैंक के इंजन की शक्ति 1500 हॉर्स पावर है, यह गलत है। जोरावर इंजन की शक्ति 1000 हॉर्स पावर एचपी है। ठीक है, तो कौन सा कथन गलत है, सही नहीं है? तो इसका ऑप्शन नंबर डी सही नहीं है, आंसर हो जाएगा डी। अगर इसका एक्सप्लेनेशन देखेंगे तो जोरावर क्या है? भारत का स्वदेशी हल्का टैंक है। 6 जुलाई 2024 को इसके प्रोटोटाइप का अनावरण किया गया है। डीआरडीओ एल एंड टी ने मिलकर इसका विकास किया है। लगभग 25 टन इसका वजन है और इंजन की शक्ति 1000 हॉर्स पावर है। इसकी गति 70 किलोमीटर प्रति घंटा है। अब आइए अभ्यास फ्रीडम एज, अभ्यास फ्रीडम एज से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। ठीक है, कौन सा कथन सही है? अभ्यास फ्रीडम एज से संबंधित सही कथन को बताना है।
यह भारत, दक्षिण कोरिया और जापान का पहला त्रिपक्षीय बहुक्षेत्रीय अभ्यास है। पहला ही स्टेटमेंट गलत है क्योंकि इसमें भारत शामिल नहीं है, दक्षिण कोरिया जापान के अलावा यूएसए शामिल है। ठीक है, तो पहला स्टेटमेंट गलत हो गया। दूसरा, इसका आयोजन दक्षिण कोरिया के दक्षिणी द्वीप जेजू में किया गया था। ठीक है, दूसरा स्टेटमेंट बिल्कुल सत्य है। अभ्यास फ्रीडम एज दक्षिण कोरिया जापान प्लस यूएसए के द्वारा किया जाने वाला पहला त्रिपक्षीय बहुक्षेत्रीय अभ्यास है जिसका आयोजन हाल ही में दक्षिण कोरिया के दक्षिणी द्वीप जेजू में किया गया। जून 2024 में डीआरडीओ ने कहां से high speed expendable aerial target अभ्यास के लगातार छह विकासात्मक परीक्षण सफलतापूर्वक पूरे किए? तो चांदीपुर से। चांदीपुर कहाँ है? उड़ीसा में चांदीपुर अवस्थित है। ठीक है, अगला है rim of the Pacific RIMPAC अभ्यास 2024 से संबंधित निम्न कथनों पर विचार करें। रिमपैक युद्धाभ्यास से संबंधित कौन सा कथन सही है? यह विश्व का सबसे बड़ा अंतर्राष्ट्रीय समुद्री अभ्यास है, बिल्कुल सही है। इसके बंदरगाह चरण का आयोजन 27 जून से 7 जुलाई के मध्य हवाई के पर्ल हार्बर यूएसए में आयोजित किया गया। तो दोनों स्टेटमेंट इसके सत्य हैं। इसमें भारतीय नौसेना का प्रतिनिधित्व मिसाइल प्रक्षेपित करने में सक्षम आईएनएस शिवालिक ने किया, यानी कि आईएनएस शिवालिक रिमपैक अभ्यास 2024 में शामिल हुआ, जो कि विश्व का सबसे बड़ा अंतर्राष्ट्रीय समुद्री युद्धाभ्यास है, जिसका हाल ही में आयोजन हवाई के पर्ल हार्बर यूएसए में किया गया है। अभ्यास होपेक्स बहुत महत्वपूर्ण है। अभ्यास होपेक्स 2024 के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। पहला, अभ्यास होपेक्स भारत और मिस्र की वायुसेना के बीच आयोजित किया जाने वाला एक वायुसेना अभ्यास है। तो अभ्यास होपेक्स का आयोजन भारत और मिस्र के बीच किया जाता है, बिल्कुल सत्य है। दूसरा, इसका आयोजन जून 2024 में ग्वालियर मध्य प्रदेश में किया गया था, यह गलत है। इसका आयोजन हाल ही में मिस्र में किया गया। ठीक है, तो सवाल है कौन सा कथन सही है? केवल एक सही है। जून 2024 में पुनः उपयोग में लाए जा सकने वाले प्रक्षेपण यान आरएलवी पुष्पक का सफल परीक्षण कहां पर किया गया? पुष्पक, ठीक है, आपसे पूछा जा सकता है पुष्पक क्या है, तो रीयूजेबल लॉन्च व्हीकल है। इसका हाल ही में आयोजन का, इसका हाल ही में कहां से परीक्षण किया गया, कहां से लॉन्च किया गया? चित्रदुर्ग। चित्रदुर्ग कहां पर है? कर्नाटक। तो कर्नाटक चित्रदुर्ग स्थित एरोनॉटिकल टेस्ट रेंज में इसका हाल ही में परीक्षण किया गया। पुष्पक जो कि स्वदेशी सॉरी रीयूजेबल लॉन्च व्हीकल है। ठीक है, अगला सवाल है, निम्न कथनों पर विचार करें, कौन सा कथन सही है, सही कथन को बताएं। पहला, 10 जून 2024 को भारतीय नौसेना ने एल एस ए एम तेरह जीरो एट इंटू मिसाइल सह गोला बारूद बार्ज परियोजना के तहत पांचवा बार्ज शामिल किया गया है। तो पहला स्टेटमेंट इसका बिल्कुल सत्य है। दूसरा, इस अवसर पर समारोह की अध्यक्षता कमांडर मनीष बीग ने की थी। दूसरा स्टेटमेंट भी सही है। ठीक है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए, ए और दो दोनों ऑप्शन सही हैं। ठीक है, यहाँ पे संक्षिप्त एक्सप्लेनेशन है। अगला, जाइमेक्स 2024, जिमेक्स 2024, ठीक है, तो भारत और ओमान के बीच नहीं, जिमेक्स अगर आप इसका एक्सप्लेनेशन देखेंगे तो जिमेक्स का मतलब हो गया भारत प्लस जापान के बीच। ठीक है, तो पहला गलत है। दूसरा, इस समुद्री संयुक्त इस संयुक्त समुद्री अभ्यास की शुरुआत 2012 में की गई थी, दूसरा सही है। ठीक है, 2012 में इसकी शुरुआत की गई थी, हाल ही में 2024 में इसका आयोजन जापान में किया गया। ठीक है, तो कौन सा कथन सही है, केवल दो सही है, आंसर हो जाएगा बी। निम्न कथनों पर विचार करें, निम्न कथनों पर विचार करें, कौन सा कथन सही है, सही कथन को बताना है। जून 2024 में देश का पहला स्वदेशी आत्मघाती ड्रोन भारतीय सेना में शामिल हुआ है, तो बिल्कुल सही है, देश का पहला स्वदेशी आत्मघाती ड्रोन ड्रोन हाल ही में भारतीय सेना में जून 2024 में शामिल किया गया और इसका नाम क्या है, नागास्त्र। इसका नाम नागास्त्र वन है, बिल्कुल सही है। इसे डीआरडीओ के द्वारा विकसित किया गया है, नहीं, इसे नागपुर की सोलर इंडस्ट्रीज के E E E E L economics explosive limited के द्वारा इसे विकसित किया गया है। इसे भी हमने प्रतियोगिता दर्पण शॉर्ट नोट्स में डिस्कस किया था। ठीक है, तो अधिकांश सवाल जो है वो आपको प्रतियोगिता दर्पण ये सब में कहीं ना कहीं मिल जाएगा। ठीक है, तो इन सभी मोस्टली सवाल को हम पहले ही डिस्कस कर चुके हैं। ठीक है, तो इसका ऑप्शन नंबर तीन गलत है, एक और दो सही है, तो आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर एक और दो। अभ्यास रेड फ्लैग 2024 से संबंधित निम्न कथनों पर विचार करें। रेड फ्लैग कौन सा कथन सही है? अभ्यास रेड फ्लैग भारत और जापान के बीच आयोजित किया जाने वाला एक वायु सैन्य अभ्यास है, गलत। अभ्यास रेड फ्लैग जो है इसका आयोजन अमेरिकी वायुसेना के द्वारा किया जाता है, एक बहुराष्ट्रीय हवाई युद्धाभ्यास है। ठीक है, पहला गलत हो गया। दूसरा, इसका आयोजन टोक्यो में किया गया, यह भी गलत है। इसका आयोजन हाल ही में यूएसए अलास्का में किया गया है। तो सवाल है कौन सा कथन सही है, तो इनमें से कोई नहीं, आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। निम्न कथनों पर विचार करें। 30 मई 2024 ईस्वी को 30 मई 2024 को स्वदेश निर्मित थ्री डी प्रिंटेड इंजन वाला सेमी क्रायोजेनिक रॉकेट अग्निबाण मिशन का सफल उपकक्षीय परीक्षण किया गया। यह बिल्कुल सही है, ठीक है, अग्निबाण। और आप देखेंगे कि विक्रम के बाद प्राइवेट जो लॉन्च किया गया है वह दूसरा है अग्निबाण, ठीक है। इसका परीक्षण इसरो के द्वारा किया गया है, गलत है, इसका परीक्षण इसरो के द्वारा नहीं किया गया। चेन्नई में एक स्टार्टअप है अग्निकुल कॉस्मॉस, ठीक है, तो उस स्टार्टअप जो अग्निकुल कॉस्मॉस है उसके द्वारा इसे प्रक्षेपित किया गया है, ठीक है, अग्निबाण को आप लोग याद रखेंगे। तो पहला सही है, दूसरा गलत है, तो कौन सा आंसर हो जाएगा इसका? ऑप्शन नंबर ए। इसका एक्सप्लेनेशन देखिए, थोड़ा सा यह महत्वपूर्ण सवाल है, ठीक है। चेन्नई के अंतरिक्ष स्टार्टअप अग्निकुल कॉस्मॉस के द्वारा इसे लॉन्च किया गया है, ठीक है। अग्निकुल कॉस्मॉस इस तरह का परीक्षण करने वाली भारत की दूसरी निजी कंपनी बनी। अभी हमने पहला बताया कि विक्रम एस को पहला प्रक्षेपित किया गया था, ठीक है, तो यह इसका आंसर हो जाएगा। यह देश का पहला सेमी क्रायो रॉकेट इंजन है जो विश्व का सबसे एकीकृत सिंगल थ्री डी प्रिंटेड पीस भी है। निम्न कथनों पर विचार करें, कौन सा कथन सही है? आपको सही कथन को बताना है, सही कथन का आपको जवाब देना है। 29 मई 2024 को डीआरडीओ के द्वारा भारतीय वायुसेना के सुखोई 30 एम एम के वन प्लेटफॉर्म से रुद्रम दो मिसाइल का उड़ीसा के तट पर सफल परीक्षण किया गया। यह सही है, ठीक है, तो पहला स्टेटमेंट सही हो गया। दूसरा स्टेटमेंट है यह हवा से हवा में मार करने वाली एक मिसाइल है। यह स्टेटमेंट जो है वह गलत है, क्योंकि यह हवा से हवा में मार करने वाली एक मिसाइल नहीं है, बल्कि रुद्रम दो जो है वह एक स्वदेशी रूप से विकसित ठोस ईंधन से संचालित वायु प्रक्षेपित मिसाइल है, ठीक है, तो हवा से हवा में मार नहीं करती। तो दूसरा स्टेटमेंट गलत है, केवल पहला सही है, तो इसका आंसर करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। 21 मई 2024 को किस हॉस्पिटल में भारतीय वायुसेना की पहली आपातकालीन चिकित्सा प्रतिक्रिया प्रणाली का उद्घाटन किया गया? तो कमांड हॉस्पिटल एयरफोर्स मुंबई में, ठीक है। किसके द्वारा यह प्रणाली स्थापित की गई? तो वही कमांड हॉस्पिटल एयरफोर्स मुंबई में यह प्रणाली स्थापित की गई है 21 मई 2024 ईस्वी को। यह एग्जैक्ट है क्या? E M R S short नाम है, ठीक है, इमरजेंसी आपातकालीन medical response system, emergency medical response system. तो भारतीय वायुसेना की पहली आपातकालीन चिकित्सा प्रतिक्रिया प्रणाली इमरजेंसी मेडिकल रिस्पांस सिस्टम का उद्घाटन कमांड हॉस्पिटल एयरफोर्स बेंगलुरु में किया गया है, ठीक है। यह ट्वेंटी फोर इंटू सेवन चिकित्सीय हेल्पलाइन प्रोवाइड करती है। अभ्यास तर्कस 2024 बहुत महत्वपूर्ण सवाल है। अभ्यास तर्कस 2024 निम्नलिखित पर, निम्नलिखित कथनों पर विचार करें, कौन सा कथन सही है, सही कथन का जवाब देना है।
यह भारत और ब्रिटेन के बीच संयुक्त आतंकवाद विरोधी अभ्यास है, ठीक है, तो गलत है। अभ्यास तर्कस भारत और अमेरिका के बीच संयुक्त आतंकवाद विरोधी अभ्यास है, पहला स्टेटमेंट रॉन्ग है। दूसरा, इसका आयोजन हाल ही में कोलकाता में किया गया है, बिल्कुल सही है। अभ्यास तर्कस का आयोजन हाल ही में कहाँ पर किया गया? पश्चिम बंगाल की कोलकाता में। किसके किसके बीच किया गया? तो भारत के तरफ से एनएसजी है, नेशनल सिक्योरिटी गार्ड, और अमेरिकी विशेष अभियान बल एसओएफ के बीच यह अभ्यास, कौन सा अभ्यास? तर्कस, ठीक है, भारत और अमेरिका के बीच हालिया आयोजन कोलकाता में। अभ्यास शक्ति के बारे में विचार करना है। अभ्यास शक्ति क्या है? तो अभ्यास शक्ति भारत और फ्रांस के बीच युद्धाभ्यास है, नोट ऑस्ट्रेलिया, भारत और फ्रांस। पहला स्टेटमेंट गलत हो गया। दूसरा, इसका आयोजन हाल ही में उमरोई मेघालय में किया गया, बिल्कुल सही है, ठीक है। तो कौन सा कथन सही है? केवल ऑप्शन नंबर दो सही है। अभ्यास शक्ति भारत और फ्रांस के बीच आयोजित किया जाता है, हाल ही में इसका आयोजन कहाँ पर किया गया है? उमरोई मेघालय में। अगला सवाल है, Mazagon dock ship builders limited के संबंध में निम्न कथनों पर विचार करें। पहला, MDL Mazagon dock ship builders limited ने 14 मई 2024 को अपनी स्थापना के 250 वर्ष पूरे किए, सही है, और इसीलिए Mazagon dock ship builders limited सवाल टॉपिक जो है वह प्रीलिम्स के लिए महत्वपूर्ण है। हाल ही में अपनी स्थापना के 250 वर्ष पूरे कर लिया, ठीक है। आपसे स्टेटमेंट में डायरेक्ट यही सवाल पूछा जा सकता है कि हाल ही में किस कंपनी ने या निम्नलिखित में से किस कंपनी ने अपनी स्थापना के 250 वर्ष पूरे कर लिए? Mazagon dock ship builders limited. दूसरा, इसकी शुरुआत उन्नीस सौ सत्रह सौ चौहत्तर ईस्वी में एक छोटी सूखी गोदी के रूप में, एक ड्राई डॉक के रूप में की गई थी, यह भी सत्य है। 1934 में एक प्राइवेट लिमिटेड कंपनी के रूप में इसे निगमित किया गया, यह भी सत्य है। और 1960 ईस्वी में सरकार ने इसे MDL Mazagon dock ship builders limited को अधिग्रहण कर लिया, यह भी सत्य है। तो कौन सा कथन सत्य है? तो इसमें चारों के चारों स्टेटमेंट सत्य है। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। देखिए यहाँ पर पूरा Mazagon dock ship builders limited के लिए दिया गया है, मैं इसे पढ़ दे रहा हूँ क्योंकि 250 वर्ष पूरे हो गए तो संभावना है कि सवाल यहाँ से पूछा जाए। सत्रह सौ चौहत्तर में इसका स्थापना की गई थी, उन्नीस सौ चौंतीस में प्राइवेट लिमिटेड कंपनी के रूप में निगमन किया गया, उन्नीस सौ साठ ईस्वी में सरकार के द्वारा इसका अधिग्रहण कर लिया गया था, ठीक है। हाल ही में किसने three D printed rocket engine का सफल परीक्षण किया है? Three D printed rocket engine का सफल परीक्षण हाल ही में किसने किया? तो हाल ही में इसरो के द्वारा किया गया है, ठीक है। यह परीक्षण पी एस चार इंजन के द्वारा किया गया, ठीक है। याद रखेंगे किसके द्वारा? पी एस चार इंजन के द्वारा। मई 2024 में भारत के केरल राज्य में वेस्ट नाइल फीवर से प्रभावित कुछ मामले सामने आए हैं। वेस्ट नाइल वायरल संक्रमण पहली बार उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी में किस देश में पाया गया? यह भी सवाल बहुत महत्वपूर्ण है। वेस्ट नाइल से बुखार का मामला जो है वह केरल में हाल ही में सामने आया है। पूरे अगर वर्ल्ड लेवल पे देखा जाए तो पहली बार मामला उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी में आया था, युगांडा में हमें देखने को मिला था, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी।
वेस्ट नाइल यहाँ पे कुछ महत्वपूर्ण फैक्ट्स दिया गया है, तो आप लोग इसे देख सकते हैं। सात मई 2024 ईस्वी को डब्ल्यू एच ओ के द्वारा मां से बच्चे में एच आई वी और सिफिलिस के संचरण को खत्म करने के लिए तीन देशों को डब्ल्यू एच ओ प्रमाणन प्रदान किया है। तो इस संबंध में निम्न कथनों पर विचार करें। पहला, इस संदर्भ में तीन देश बेलीज, जमैका और जमैका, सेंट विंसेंट और ग्रेनेडाइंस को यह प्रमाणन प्रदान किया गया। पहला स्टेटमेंट तो सत्य है। इसको प्रदान करने के लिए आधिकारिक समारोह का आयोजन किंगस्टन जमैका में किया गया था। यह भी स्टेटमेंट सत्य है। दोनों ऑप्शन इसके सत्य हैं, यानी कि आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। हाल ही में भारतीय सेना और वायुसेना के बीच संयुक्त अभ्यास गगन स्ट्राइक दो कहां पर आयोजित किया गया? गगन स्ट्राइक दो भारतीय सेना और वायुसेना के बीच का एक संयुक्त युद्धाभ्यास है। तो इसका आयोजन गगन स्ट्राइक दो का हाल ही में किया गया है पंजाब में। ठीक है। भारत के पहले क्वांटम डायमंड माइक्रोचिप इमेजर के संबंध में निम्न कथनों पर विचार करें। बहुत महत्वपूर्ण सवाल है। भारत के पहले क्वांटम डायमंड माइक्रोचिप इमेजर के बारे में विचार करना है, कौन सा कथन सही है? पहला, मई 2024 में टाटा कंसल्टेंट सर्विसेज ने भारत का पहला क्वांटम डायमंड माइक्रोचिप इमेजर विकसित करने के लिए आईआईटी बॉम्बे के साथ साझेदारी किया है। पहला स्टेटमेंट सत्य है। अगले दो वर्षों में टीसीएस के विशेषज्ञ आईआईटी बॉम्बे के इलेक्ट्रिक इंजीनियरिंग विभाग में associate professor doctor Kasturi Saha के साथ मिलकर पी क्वेस्ट लैब में क्वांटम इमेजिंग प्लेटफॉर्म विकसित करेंगे। ठीक है, दोनों स्टेटमेंट इसके सत्य हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? Option number C. एक्सप्लेनेशन देखते हैं तो भारत का पहला क्वांटम डायमंड माइक्रोचिप इमेजर, ठीक है, क्या है? तो एक सेमीकंडक्टर चिप इमेजिंग के लिए उन्नत एक सेंसिंग टूल है। ठीक है, आईआईटी बॉम्बे और टीसीएस के बीच इसके लिए एक साझेदारी किया गया है। मई 2024 ईस्वी में साझेदारी की गई थी। भारत के आधुनिक पीढ़ी के पहले समुद्रगामी गश्ती जहाज एक्स जी एस एल के संबंध में निम्न कथनों पर विचार करें। ठीक है, यह भारत का पहला जो है आधुनिक पीढ़ी का समुद्रगामी गश्ती जहाज है। ठीक है, पहला सवाल है, इसका निर्माण मेसर्स गोवा शिपयार्ड लिमिटेड के द्वारा किया गया है। तो बिल्कुल सही है, भारत के आधुनिक पीढ़ी के पहले समुद्रगामी गश्ती जहाज का निर्माण जो है वह गोवा शिपयार्ड लिमिटेड के द्वारा किया गया। पहला सही है। दूसरा, इसका उपयोग समुद्री डकैती रोकने, तटीय सुरक्षा और निगरानी, खोज एवं बचाव, अपतटीय संपत्तियों की रक्षा एवं संरक्षण जैसे मिशन को पूरा करने के लिए किया जाएगा। यह भी सही है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, एक और दो दोनों सत्य हैं।
मई 2024 में नासा ने पहली चंद्र रेलवे प्रणाली के निर्माण की अपनी महत्वाकांक्षा योजना की घोषणा की है। पहला स्टेटमेंट सत्य है। दूसरा, नासा की इस महत्वाकांक्षी योजना को फ्लोट के F L O A T full form है flexible levitation on a track के रूप में भी जाना जाता है, जिसे चंद्रमा पर कुशल पेलोड परिवहन हेतु डिजाइन किया गया है। ठीक है, तो यह स्टेटमेंट जो है वह पूरी तरीके से गलत है। सवाल सॉरी यह भी सत्य है। ठीक है, दोनों स्टेटमेंट इसके सत्य हैं, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, मई 2024 में नासा के द्वारा पहली चंद्र रेलवे प्रणाली के निर्माण की घोषणा की गई है और इस योजना को फ्लोट के नाम से जाना जाता है, एफ एल ओ ए टी, जिसका फुल फॉर्म है flexible levitation on a track. तो दोनों स्टेटमेंट इसके सत्य हुए। भारत के पहले स्वदेशी बमवर्षक मानव रहित लड़ाकू विमान एफ डब्ल्यू डी दो सौ बी के संबंध में निम्न कथनों पर विचार करें। यानी कि भारत के पहले स्वदेशी बमवर्षक मानव रहित लड़ाकू विमान के बारे में निम्न कथनों पर विचार करना है। कौन सा कथन सही है, सही कथन का जवाब देना है। तीन मई 2024 ईस्वी को बेंगलुरु स्थित रक्षा और एरोस्पेस प्रौद्योगिकी फर्म फ्लाइंग वेज डिफेंस ने भारत के पहले स्वदेशी बमवर्षक मानव रहित लड़ाकू विमान एफ डब्ल्यू डी दो सौ बी का अनावरण किया है। पहला स्टेटमेंट सत्य है। इसकी पेलोड क्षमता 100 केजी है, यह भी स्टेटमेंट सत्य है। इसकी अधिकतम गति 275 किलोमीटर प्रति घंटा है, गलत है यह स्टेटमेंट। इसकी अधिकतम गति 370 किलोमीटर प्रति घंटा है। तो कौन सा सही है? एक और दो इसके सही हैं। ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। निम्न कथनों पर विचार करें। एक मई 2024 को supersonic missile assisted release of torpedo प्रणाली का सफल उड़ान परीक्षण किया गया है। यह स्टेटमेंट बिल्कुल सत्य है। इसका परीक्षण पोखरण राजस्थान में किया गया, गलत। इसका परीक्षण जो है उड़ीसा के व्हीलर द्वीप पर अब्दुल कलाम द्वीप जिसे कर दिया गया है, तो उड़ीसा के अब्दुल कलाम द्वीप पर किया गया। तो पहला सही, दूसरा गलत, आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, अगला सवाल है, निम्न कथनों पर विचार करें। दो मई 2024 को इसरो का semi cryogenic pre burner ignition test article P I T A पीटा पर पहला इग्निशन परीक्षण सफलतापूर्वक किया गया है। दूसरा है, ISRO L V M three की पेलोड क्षमता को बढ़ाने और भविष्य के लॉन्च वाहनों के लिए एल ओ एक्स केरोसिन प्रणोदक संयोजन पर काम करने वाला 200 के N thrust semi cryogenic engine विकसित कर रहा है। पहला सही है, दूसरा स्टेटमेंट भी इसके सही है। आइए थोड़ा सा इसका हम लोग डिटेल्ड देख लेते हैं एक्सप्लेनेशन। इसरो की, इसरो का semi cryogenic pre burner ignition test article पिट्टा पर पहला इग्निशन परीक्षण किया गया है। परीक्षण स्थल क्या है? तो इसरो प्रोपल्सन कॉम्प्लेक्स महेंद्रगिरी में से, से, सेमी क्रायो एकीकृत इंजन परीक्षण सुविधा में इसका परीक्षण किया गया। इसरो की योजना क्या है? तो इसरो एल एम वी थ्री की पेलोड क्षमता में वृद्धि और भविष्य के लॉन्च वाहनों के लिए एल ओ एक्स केरोसिन प्रणोदक संयोजन पर काम कर, कार्य करने वाला दो सौ के N thrust semi cryogenic engine विकसित कर रहा है। तो दोनों स्टेटमेंट इसके सत्य हैं। ऑप्शन हो जाएगा आंसर, आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अप्रैल 2024 में मध्यम दूरी तक मार करने वाली बैलिस्टिक मिसाइल के नए संस्करण का पहला पर, सफल परीक्षण कहां पर किया गया? ठीक है, तो मध्यम दूरी तक मार करने वाली बैलिस्टिक मिसाइल के नए संस्करण का परीक्षण उड़ीसा के अब्दुल कलाम द्वीप पर किया गया है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। निम्न कथनों पर विचार करें, कौन सा कथन सत्य है? 29 अप्रैल 2024 को भारतीय नौसेना के लिए ग्यारह X A T C A C A C T C M barge परियोजना के तहत गोला बारूद की सुविधायुक्त टारपीडो सह मिसाइल बार्ज नौका L S A M twenty का जलावतरण किया गया। ठीक है, तो पहला स्टेटमेंट सत्य है। हाल ही में इंडियन नेवी के द्वारा, भारतीय नौसेना के द्वारा ग्यारह X A C T C M barge परियोजना के तहत गोला बारूद की सुविधाजनक टारपीडो सह मिसाइल बार्ज नौका एल एस एम ट्वेंटी का सफल जलावतरण किया गया है। ठीक है, ग्यारह X A C T C M barge परियोजना का छठा बार्ज है, यह भी सत्य है। यह सूर्यदीप्त प्रोजेक्ट प्राइवेट लिमिटेड के द्वारा निर्मित किया गया है। तीनों स्टेटमेंट सत्य है। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। निम्न कथनों पर विचार करें, कौन सा कथन सत्य है, सही कथन को बताना है। 19 अप्रैल 2024 को डीआरडीओ के द्वारा स्वदेशी लीडिंग एंड एक्चुएटर्स और एयर ब्रेक कंट्रोल मॉड्यूल का पहला बैच हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड को सौंप दिया गया है। इसका पहला स्टेटमेंट जो है पूरी तरीके से सत्य है। दूसरा, डीआरडीओ की एरोनॉटिकल्स डेवलपमेंट एजेंसी ने एलसीए तेजस एम के वन ए के लिए स्वदेशी लीडिंग एज एक्चुएटर्स और एयर ब्रेक कंट्रोल मॉडल तैयार किए हैं। यह भी स्टेटमेंट सत्य है। तो दोनों स्टेटमेंट इसके सत्य है। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, थोड़ा संक्षिप्त इसका एक्सप्लेनेशन है, आप लोग इसे देख लीजिए। अप्रैल 2024 में एक्सोस्केलेटन के लिए उभरती प्रौद्योगिकियों और चुनौतियों पर पहली अंतर्राष्ट्रीय कार्यशाला इंड एक्सोस 2024 कहाँ पर आयोजित की गई? तो इसका आयोजन हाल ही में कहाँ पर किया गया? बेंगलुरु में। अभ्यास दस्तलिक, बताइए अभ्यास दस्तलिक के बारे में निम्न कथनों पर विचार करें। किन दो देशों के बीच होता है अभ्यास दस्तलिक? भारत और उज्बेकिस्तान के बीच। ऑप्शन क्या दिया है? भारत और किर्गिस्तान। पहला स्टेटमेंट इसका गलत हो गया। दूसरा, इसके पांचवें संस्करण का का आयोजन 15 से 28 अप्रैल 2024 के मध्य में आयोजित किया गया। सही है। कहाँ पर आयोजित किया गया? उज्बेकिस्तान के तेरह जिला। ठीक है, तो पहला गलत, दूसरा सही, आंसर हो जाएगा केवल दो। निम्न कथनों पर विचार करें, सही कथन को बताना है। तेरह अप्रैल 2024 को स्वदेशी man portable anti tank guided missile हथियार प्रणाली का सफल उड़ान किया गया। पहला सही है। दूसरा, उड़ीसा के चांदीपुर तट से इसका परीक्षण किया गया है। तो दूसरा स्टेटमेंट जो है गलत है, इसका परीक्षण पोखरण राजस्थान से किया गया है। पोखरण राजस्थान से किसको, किसके द्वारा? तो डीआरडीओ एंड भारतीय सेना के द्वारा किया गया। डीआरडीओ ने ही स्वदेशी रूप से डिजाइन का विकास किया। ठीक है, तो पहला स्टेटमेंट इससे सत्य है, आंसर हो जाएगा एक। अप्रैल 2024 में किसके द्वारा inter institutional biomedical innovation programme I P I B I P programme, ठीक है, inter inter international biomedical innovation programme किसके द्वारा विकसित किया गया है? तो ए आई सी टी ई और सी कैंप के द्वारा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न है, किस भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान के शोधकर्ताओं ने एक नैनो सेंसर विकसित किया है जो हमारे शरीर के विभिन्न कोशिकाओं को नियंत्रित करने वाले प्रोटीन के एक समूह साइटोकिन्स का शीघ्र पता लगा सकेगा? ठीक है, तो किस आईआईटी के शोधकर्ताओं ने नैनो सेंसर विकसित किया है? तो इसका आंसर हो जाएगा ए आईआईटी जोधपुर। अभी अप्रैल 2024 में वायु सैन्य शक्ति गगन शक्ति, गगन शक्ति बताइए कहाँ पर आयोजित किया गया? तो गगन शक्ति का आयोजन किया गया है पोखरण राजस्थान में। अगला है, अप्रैल 2024 में किस राज्य में स्थित कोडाईकनाल और वेदशाला के द्वारा सूर्य के अध्ययन का 125वां वर्षगांठ मनाया गया? यह भी सवाल काफी महत्वपूर्ण है। ठीक है, तो कहाँ पर मनाया गया? तमिलनाडु में मनाया गया था, भारतीय तारा भौमिकी भौतिकी संस्थान के द्वारा। ठीक है, तो किसके 125वीं वर्षगांठ पूरे हो गए? कोडाईकनाल सौर वेदशाला तमिलनाडु में स्थित है। इसके बारे में इसकी स्थापना 1 अप्रैल 1971 को हुई थी। इसका मुख्यालय बेंगलुरु में है। अगला सवाल है सागर कवच 2024, सागर कवच 2024 एक तटीय अभ्यास है, ठीक है। आ, सागर कवच 2024 एक तटीय अभ्यास है, बिल्कुल सही है। इसका आयोजन हाल ही में अंडमान निकोबार द्वीप समूह में किया गया, गलत। सागर कवच का आयोजन कहाँ पर किया गया हाल ही में? लक्षद्वीप में किया गया, ठीक है। तो यह स्टेटमेंट गलत है दूसरा, तो आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए सही है। अगला सवाल है, अप्रैल 2024 में कौन सा अस्पताल PG electric bone conduction hearing implant करने वाला देश का पहला सरकारी अस्पताल बन गया? बहुत महत्वपूर्ण सवाल है, ठीक है। कौन सा अस्पताल PG electric bone induction, conduction hearing implant करने वाला देश का पहला सरकारी अस्पताल बना? तो कमांड अस्पताल पुणे। अगला है, निम्न कथनों पर विचार करें, कौन सा कथन सही है? सही कथन के बारे में हमें यहाँ पर जवाब देना है। पहला, 28 मार्च 2024 को स्वदेशी रूप से विकसित हल्के लड़ाकू विमान L C A Tejas M K one A का सफल उड़ान परीक्षण किया गया। बहुत महत्वपूर्ण सवाल है, पहला स्टेटमेंट करेक्ट है बिल्कुल। दूसरा, इसे डीआरडीओ के द्वारा विकसित किया गया है, यह भी स्टेटमेंट पूरी तरीके से करेक्ट है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? एक और दो दोनों सत्य हैं। अगला सवाल है, अभ्यास लमित्या, अब लमितीय बताइए इसके बारे में कौन सा कथन सही है, सही कथन पर बताना है। तो अभ्यास लमित्या भारत और सेशल्स के बीच, पहला तो सही हो गया। इसका आयोजन मध्य प्रदेश ग्वालियर में किया गया या गलत है? अभ्यास लमित्य का आयोजन कहाँ पे किया गया है? सेशल्स में किया गया, ठीक है। तो पहला स्टेटमेंट सही है, इसका आंसर हो जाएगा option number A. Tiger Triumph 2024 से संबंधित निम्न कथनों पर विचार करें। टाइगर ट्रायम्फ किसके बीच आयोजित किया जाता है? देखिए, युद्ध अभ्यास भारत और अमेरिका के बीच। टाइगर ट्रम्प भी भारत और अमेरिका के बीच आयोजित किया जाता है। तो पहला गलत हो गया क्योंकि सवाल है भारत और ऑस्ट्रेलिया दिया गया है, ठीक है। दूसरा, इसका आयोजन भारत के मध्य, भारत के पूर्वी समुद्र तट पर इसका आयोजन किया गया है। तो यह बिल्कुल सही है, भारत के पूर्वी समुद्र तट पर इसका आयोजन किया गया है। यह एक मानवीय मानवीय सहायता और आपदा रहित सैन्य अभ्यास है टाइगर ट्रायम्फ, ठीक है। तो केवल दो सही है, इसका answer option number B correct है। मार्च 2024 में मौसम विज्ञान और समुद्र विज्ञान सेमिनार मेघयान 2024, बहुत महत्वपूर्ण सवाल है। मेघयान 2024 कहाँ पर इसका आयोजन किया गया है? कोची में, ठीक है। तो मेघयान 2024 का आयोजन कहाँ पर किया गया? कोची में, कोची यानी कि केरल। 19 मार्च 2024 को भारतीय सेना और आईआईटी खड़गपुर के मध्य हस्ताक्षरित समझौता ज्ञापन के लिए समन्वय का काम किस भारतीय नौसेना स्टेशन के द्वारा किया गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा आईएनएस शिवाजी लोनावाला, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए।
अगला सवाल है, मार्च 2024 में भारत का पहला स्वदेश निर्मित 1500 हॉर्स पावर इंजन का परीक्षण कहाँ पे किया गया? बहुत महत्वपूर्ण सवाल है। भारत का पहला स्वदेश निर्मित 1500 हॉर्स पावर इंजन का परीक्षण हाल ही में कहाँ पर किया गया? तो इसका हाल ही में परीक्षण जो है वह मैसूर में किया गया है। ठीक है, तो B E M L, B E M L Mysore के द्वारा किया गया 20 मार्च 2024 ईस्वी को। अगला सवाल है, मार्च 2024 में अग्निकुल कॉस्मोस प्राइवेट लिमिटेड के द्वारा लॉन्च किए गए रॉकेट के संबंध में निम्न कथनों पर विचार करें। इस रॉकेट का नाम अग्निबाण सब ऑर्बिटल टेक्नोलॉजी डेमोन्स्ट्रेटर रखा गया है, बिल्कुल सही है। यह रॉकेट आंध्र प्रदेश के श्रीहरिकोटा स्थित सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से लॉन्च किया गया, यह भी सही है। तो दोनों स्टेटमेंट इसका करेक्ट है। तो क्या हो जाएंगे आंसर, क्या हो जाएंगे ऑप्शन के अनुसार इसका आंसर सी, देखिए सी आंसर इसका करेक्ट होगा। ठीक है, इसको थोड़ा सा हम लोग देख लेते हैं। भारत का पहला निजी तौर पर विकसित रॉकेट विक्रम एस श्रीहरिकोटा में इसरो लॉन्च पैड से कब लॉन्च किया गया? वर्ष 2022 में। विक्रम एस रॉकेट हैदराबाद स्थित किस स्टार्टअप के द्वारा विकसित किया गया? तो स्काईरूट एरोस्पेस प्राइवेट लिमिटेड के द्वारा। इस लॉन्च मिशन का क्या नाम था? प्रारंभ। ठीक है, तो विक्रम हमने बताया था कि पहला है और यह जो अग्निकुल कॉस्मोस है यह दूसरा है। ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर हमने ऊपर डिस्कस किया। अगला सवाल है, निम्न कथनों पर विचार करें। 18 मार्च 2024 को भारतीय सेना ने अगली पीढ़ी की संचार प्रौद्योगिकी के अनुसंधान और मूल्यांकन हेतु सिग्नल टेक्नोलॉजी मूल्यांकन और अनुकूलन समूह एस टी ई ए जी नामक एक विशेष प्रौद्योगिकी इकाई की स्थापना की है। पहला सही है। दूसरा, इसका मुख्य उद्देश्य रक्षा अनुप्रयोगों और भविष्य के युद्धों हेतु उन्नत संचार क्षमताओं का विकास करना है। तो दोनों स्टेटमेंट इसके सत्य हैं यहाँ पर। तो इसका क्या हो जाएगा आंसर? ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर होगा। मार्च 2024 में भारत के पहले अपाचे लड़ाकू हेलीकॉप्टर स्क्वाड्रन की स्थापना कहां पर की गई? तो जोधपुर में की गई है। इंडियन आर्मी के द्वारा इसका विकास किया गया है। ठीक है, 15 मार्च 2024 को रक्षा मंत्रालय ने भारतीय नौसेना के लिए संबंधित उपकरणों सहित कितने डोर्नियर विमानों के मिड लाइफ अपग्रेड हेतु हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के साथ 2890 करोड़ रुपए से अधिक के अनुबंध पर हस्ताक्षर किए हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा टोटल 25। ठीक है, देखिए यहाँ पर भारतीय नौसेना के लिए संबंधित उपकरणों सहित 25 डोर्नियर विमानों के मिड लाइफ अपग्रेड हेतु यह समझौता किया गया 2890 करोड़ रुपए से अधिक। ठीक है, 15 मार्च 2024 को किस देश ने दो डोर्नियर 228 विमानों को खरीदने हेतु भारत के साथ एलओसी समझौतों पर हस्ताक्षर किया है? ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर होना चाहिए गुआना। ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। गुआना कहाँ पर है? तो गुआना एक दक्षिणी अमेरिकी देश है जिसकी राजधानी जॉर्ज टाउन है। ठीक है, अगला सवाल है डी ओ एम ई, डोम के बारे में विचार करना है। डोम क्या है? तो डोमेन ड्राइवर म्यूटेशन एस्टिमेटर, ठीक है, इसके बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। पहला सवाल है, यह उपकरण advance centre for treatment research and education in cancer, Tata memorial centre, Mumbai में डॉक्टर अमित दत्त के नेतृत्व में शोधकर्ताओं के द्वारा विकसित किया गया। पहला सही है। यह एक उन्नत कंप्यूटर प्रोग्राम का प्रतिनिधित्व करता है डोम, यह भी सही है। इसे विभिन्न प्रकार के कैंसर रोगियों में ट्यूमर की आनुवंशिक संरचना की जांच के लिए डिजाइन किया गया है, यह भी सही है। तो तीनों स्टेटमेंट इसके सत्य हैं। आपको जानना है कि आखिर डोम, डोम है क्या, ठीक है। इसका पूरा नाम है डोमेन ड्राइवर म्यूटेशन एस्टिमेटर, ठीक है। किसके द्वारा विकसित किया गया? तो advance centre for treatment research and education in cancer, Tata memorial centre, Mumbai, ठीक है। 12 मार्च 2024 को तत्कालीन गृह मंत्री सॉरी तत्कालीन मंत्री राजीव चंद्रशेखर ने कहां पर भारत के पहले फ्यूचर लैब सेंटर का उद्घाटन किया? तो भारत के पहले फ्यूचर लैब सेंटर का उद्घाटन सीडैक तिरुवनंतपुरम में किया गया है। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। इसके बारे में आप देख लीजिए, भारत का पहला फ्यूचर लैब सेंटर, ठीक है, यहाँ पे स्क्रीन पे आपको दिख रहा होगा, आप लोग इसे देख सकते हैं। अब आइए मिशन दिव्यास्त्र के बारे में। तो मिशन दिव्यास्त्र 11 मार्च 2024 ईस्वी को डीआरडीओ ने मिशन दिव्यास्त्र के तहत एमआईआरवी प्रौद्योगिकी से सुसज्जित स्वदेश विकसित अग्नि 5 मिसाइल का प्रथम सफल उड़ान किया है। पहला स्टेटमेंट पूरी तरीके से सत्य है। दूसरा, यह परीक्षण जो है वह पोखरण राजस्थान से किया गया। दूसरा स्टेटमेंट पूरी तरीके से गलत है। यह परीक्षण जो है अब्दुल कलाम द्वीप से किया गया है, अब्दुल कलाम द्वीप। पहला सही, दूसरा गलत, आंसर हो जाएगा option number A. Sea defenders 2024 से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। सी डिफेंडर्स 2024, पहला, यह भारतीय तटरक्षक बल और ऑस्ट्रेलियाई तटरक्षक बल के बीच एक संयुक्त अभ्यास है, गलत है। Sea defenders Bharat plus USA के तटरक्षक बलों के बीच, तो पहला तो गलत हो गया। दूसरा, 9-10 मार्च 2024 के मध्य पोर्ट ब्लेयर के तट पर इसका आयोजन किया गया, तो दूसरा स्टेटमेंट इसका सत्य है, तो आंसर केवल दो सही है, ठीक है, केवल दो सही है, ऑप्शन नंबर बी में दिया गया है। कटलेस एक्सप्रेस 2024, कटलेस एक्सप्रेस दो हज़ार, एक्सप्रेस 2024 के बारे में विचार करना है। पहला, यह एक बहुराष्ट्रीय समुद्री अभ्यास है, बिल्कुल सही है। इसका आयोजन हाल ही में सेशल्स के पोर्ट विक्टोरिया, विक्टोरिया में आयो-, इसका आयोजन हाल ही में किया गया, यह भी सत्य है, ठीक है। तो कटलेस एक्सप्रेस 2024 एक बहुराष्ट्रीय समुद्री अभ्यास है जिसका आयोजन हाल ही में सेशल्स के पोर्ट विक्टोरिया में किया गया, तो दोनों स्टेटमेंट इसके सत्य हैं। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी।
मार्च 2024 में अभ्यास भारत शक्ति कहाँ पर आयोजित किया गया है? भारत शक्ति युद्धाभ्यास कहाँ पर, सॉरी, अभ्यास भारत शक्ति कहाँ पर किया गया? तो पोखरन में किया गया है, ठीक है। पोखरन कहाँ पर है? राजस्थान में। तीनों सेनाओं का एक फायरिंग और त्वरित कार्रवाई युद्धाभ्यास है, ठीक है। यानी कि अभ्यास भारत शक्ति 2024 में भारत की जो तीनों सेनाएं हैं, इंडियन आर्मी है, नेवी है और एयरफोर्स है, उन तीनों का एक त्वरित कार्रवाई अभ्यास है जिसका आयोजन हाल ही में पोखरन राजस्थान में किया गया है। 10 मार्च 2024 ईस्वी को 25 टी बोलार्ड पुल टग बलजीत कहाँ पर लॉन्च किया गया? तो इसका आंसर हो जाएगा भरूच, गुजरात में, ठीक है। मेक इन इंडिया पहल का एक हिस्सा है। आईएनएस जटायु को कहाँ पर तैनात किया गया? बहुत महत्वपूर्ण और इजी सवाल है। आईएनएस जटायु, ठीक है, तो आईएनएस जटायु को तैनात किया गया है मिनिकाय द्वीप पर, ठीक है। और आईएनएस द्वीप रक्षक, आईएनएस जटायु, उसके पूर्व में आईएनएस द्वीप रक्षक को तैनात किया जा चुका है लक्षद्वीप, ठीक है। आईएनएस जटायु मिनिकाय द्वीप पर। 6 मार्च 2024 को आईएनएस 334 सी हॉक्स को किस सेना या बल के नए हेलीकॉप्टर बेड़े में शामिल किया गया? तो आईएनएस 334 सी हॉक्स को इंडियन नेवी में, आईएनएस जहां पे आपको लगा हुआ मिल जाएगा तो वह नेवी होगा आंसर, ठीक है। तो इंडियन नेवी में इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। हाल ही में भारत के किस मेडिकल कॉलेज में हीमोफीलिया ए के लिए जीन उपचार थेरेपी का पहला नैदानिक परीक्षण किया गया? बहुत महत्वपूर्ण सवाल है, ठीक है। इसका आंसर हो जाएगा क्रिश्चियन मेडिकल कॉलेज वेलूर में, क्रिश्चियन मेडिकल कॉलेज वेलूर, ठीक है। यहाँ पर देखिए हीमोफीलिया के बारे में कुछ महत्वपूर्ण जानकारी यहाँ पर दिया गया है। जैसे हीमोफीलिया क्या है, तो यह खून के थक्के बनने की क्षमता को प्रभावित करने वाला एक आनुवंशिक रोग है। विश्व हीमोफीलिया का दिवस का मनाया जाता है तो 17 अप्रैल को प्रतिवर्ष विश्व हीमोफीलिया दिवस मनाया जाता है, ठीक है। अब हम लोग अंत में कुछ महत्वपूर्ण एमसीक्यू को डिस्कस करते हैं, जो छह सात महत्वपूर्ण एमसीक्यू दिए गए हैं जो सवाल में पूर्व में नहीं दिए गए हैं, ठीक है। सितंबर 2024 में भारत के पहले स्वदेशी लड़ाकू मानव रहित विमान एफ डब्ल्यू डी दो सौ बी के सफल उड़ान की घोषणा किसने की? Flying base defence and aerospace ने। दूसरा, सितंबर 2024 में केंद्रीय मंत्रिमंडल की सुरक्षा मामलों की समिति ने भारतीय वायुसेना के S U thirty M K I विमानों के लिए 240 एरो इंजन की खरीद के प्रस्ताव को मंजूरी प्रदान की। इन इंजनों की खरीद किससे की जाएगी? Hindustan aeronautics limited H A L के माध्यम से। अगस्त 2024 में भारतीय वायुसेना और भारतीय थल सेना ने 15,000 फीट की ऊंचाई वाले क्षेत्र में आरोग्य मैत्री हेल्थ क्यूब का अपनी तरह का पहला सटीक पैराड्रॉप परीक्षण किया है। बहुत महत्वपूर्ण सवाल है। क्यूब को एयरलिफ्ट करने और सटीक रूप से पैराड्रॉप करने के लिए भारतीय वायुसेना ने किस विमान का प्रयोग किया? सी एक सौ तीस जे सुपर हरक्यूलिस का।
अगस्त 2024 ईस्वी में भारतीय सेना के द्वारा कहां पर रणनीतिक सैन्य अभ्यास पर्वत प्रहार का आयोजन किया गया? पर्वत प्रहार का आयोजन लद्दाख में किया गया है। जुलाई 2024 में भारतीय अमेरिकी नौसेना के बीच समुद्री साझेदारी अभ्यास 2024 में कहां पर आयोजित की गई? अरब सागर में। किस अंतरिक्ष एजेंसी के द्वारा तुर्की का पहला स्वदेशी संचार उपग्रह तुर्कसैट सिक्स ए लॉन्च किया गया? तुर्की का पहला स्वदेशी संचार उपग्रह तुर्कसैट सिक्स ए को लॉन्च किया स्पेस एक्स के द्वारा। मई 2024 में दक्षिण कोरिया की पहली अंतरिक्ष एजेंसी कोरिया एरोस्पेस एडमिनिस्ट्रेशन का शुभारंभ किया गया। यह अंतरिक्ष एजेंसी किस प्रांत से संबंधित है? दक्षिण ग्योंगसांग। और आज का हम लोग लास्ट सवाल डिस्कस करेंगे। 11 मार्च 2024 ईस्वी को किस राज्य की मंत्रिमंडल में पीएम श्री एयर एम्बुलेंस सेवा योजना को स्वीकृति प्रदान की गई? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा मध्य प्रदेश, यानी कि एमपी। ठीक है, तो दोस्तों इस प्रकार से आज के इस वीडियो में हमने करंट अफेयर से संबंधित science and technology, defence technology, जो भी महत्वपूर्ण डेवलपमेंट्स हुई है, युद्धाभ्यास महत्वपूर्ण, उन सभी से संबंधित MCQ को डिस्कस किया है। उम्मीद है कि सत्तरवीं bpsc prelims में ये सारे वीडियोस आप सभी के लिए महत्वपूर्ण एवं लाभदायी साबित होंगे। तो बस आज के वीडियो में इतना ही। Thank you so much, बहुत बहुत धन्यवाद।